नमस्कार, मैं हूं प्रखर प्रकाश मिश्रा और आप देख रहे हैं CROSS FIRE. CROSS FIRE में आज हमारे संग एक ऐसी हस्ती है जिसने उत्तराखंड के लिए कई लड़ाइयां लड़ी और अध्यात्म के साथ-साथ देश के विकास के लिए काम किया है। आज वो नाराज हो गए हैं कांग्रेस से, 25 वर्ष कांग्रेस को दिए, यानी SATPAL MAHARAJ की मैं बात कर रहा हूं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसा क्या हुआ जिस मजबूरी की वजह से उन्होंने भारतीय जनता पार्टी से हाथ मिलाया है। महाराज जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार मिश्रा जी।
महाराज जी, ऐसा क्या दर्द था जिसकी दवा आपके पास नहीं थी और आपने अपना घर छोड़ दिया?
ऐसा है कि बड़े अरसे से जब हमारे यहाँ प्राकृतिक आपदा आई और बड़ी त्रासदी हुई और तबाही हुई तो हम लोग बड़े दुखी हुए और हमने कहा कि भाई इसमें राहत मिलनी चाहिए, जिन लोगों के मकान बह गए हैं उनके नए मकानों का निर्माण होना चाहिए, टोटल रिहैबिलिटेशन होना चाहिए। और इस सब मुद्दों को लेके हम लोगों ने अपने विधायकों को लेकर के और हमने पूरे रेजोल्यूशंस बनाए और कहा कि ये कैबिनेट का निर्णय होना चाहिए। लकीली जो हमारे विधायक थे, जिसमें हमारे सम्मानित राजेंद्र भंडारी जी, जीतराम जी, मैखुरी जी, शैला रानी रावत जी, मंद्रवाल जी, ये सब बैठ करके, अमृता रावत जी, सबको बैठ करके हमने ब्लॉकों में जा कर के, गाँव में जा कर के उनकी ये त्रासदी को सुना और उनकी कैटेगरी हमने बनाई, क्योंकि किसी का मकान बह गया, किसी का मकान आधा बह गया, किसी का मकान जो है था ही नहीं, किराएदार था, उसका मकान बह गया। तो इस तरह की जो स्थितियाँ थी वो सब कैटेगरी करते हुए, कंडी हुए, घोड़े वाले हुए, खच्चर वाले हुए, वो सारी कैटेगरीज हमने बनाई। तो हमारा ये था कि भाई इनको राहत मिलनी चाहिए और इनका काम होना चाहिए।
रिपोर्ट बनी थी, संसद में मसला उठा था।
हाँ, इसमें 377 हमने उठाया संसद में, इसमें मैं स्पेशल अटेंशन नोटिस में लाया और ये सब जगह हमने जी हर फोरम पे ये बातचीत हमने की, परंतु उसका समाधान जो है दूसरे तरीके से निकला। जैसे एक कंपनसेशन दे दिया गया और लोगों से कहा कि आप अपने मकान बनाओ, वहाँ पहाड़ों में उनको ज़मीन नहीं दी गई। अब अगर वो लोग वहाँ से देहरादून के ग्रामीण अंचल में मकान बनाते हैं, हरिद्वार के ग्रामीण अंचल में मकान बनाते हैं, तो पहाड़ से तो मास एक्सडस हो गया, पहाड़ से तो सामूहिक पलायन हो गया, पहाड़ से लोग चलेंगे तो आपके केदारनाथ, बद्रीनाथ और नीति माणा में जो बिल्कुल सीमांत इलाका है वहाँ कौन रहेगा, सब लोग नीचे चले आएंगे। हमारे पहाड़ में कुछ ऐसे गांव थे जहाँ पंडे रहा करते थे और सभी जो है पंडे केदारनाथ में जो है स्वर्ग को प्राप्त हो गए, मृत्यु को प्राप्त हो गए, उनकी विधवाओं से कोई बात करने नहीं गया। तो ये बड़ी वेदना हम लोगों को थी और आपने देखा होगा कि मुख्यमंत्री बदलने का कारण ही ये था कि आपदा के अंदर कमी रही और ये तो कांग्रेस ने उस पर स्टैंप ही लगा दिया।
ये जो बात थी, आपने कहा कि उन विधवाओं के आंसू किसी ने नहीं पूछे, ऐसा क्या था जब सोनिया गांधी बात करती हैं आधी आबादी की, आप उन्हीं के साथ ही रहे, राहुल गांधी ने कहा, फिर उनकी बात क्यों नहीं सुनी? और क्या आपको भी समय सोनिया गांधी ने नहीं दिया? आपकी नाराजगी की वजह यह भी है एक।
हम लोगों ने समय मांगा और समय कभी मिलता था कभी नहीं मिलता था, और निश्चित रूप में हमारी बात जो है पूरी तरीके से अगर स्पष्टता से सुनी जाती और उसके ऊपर पूछा आंकलन होता तो शायद ये, ये हम लोग निर्णय ना लेते। पर हमने देखा कि बहुत बार बात सुनी नहीं गई और ये माना गया कि साहब एक आदमी के साथ अन्याय हुआ है और उसी को सब कुछ दिया गया। और यही बात हमने उस दिन भी उठाई जबकि सारा हाईकमान पहुंचा हुआ था, सारे विधायकों के बीच में चर्चा हो रही थी, तो हमने कहा भाई कहाँ एक आदमी के साथ अन्याय हुआ है, और अगर आप इसे अन्याय मानते हैं तो ये अन्याय तो सबके साथ होना चाहिए। तो ये बात हमने जब कही तो मैं समझता हूँ कि ऊपर हाईकमान को कुछ दूसरे ढंग से इसको रखा गया और हम लोग बड़े खिन्न हो गए कि भाई यहाँ बात सुनी नहीं जा रही है। अध्यक्ष बनाने की बात थी, प्रदेश अध्यक्ष किसी को नहीं बनाया गया, अटका पड़ा है। और बहुत से मंत्रिमंडल में विस्तार की बात थी, वो नहीं हुआ। तो बहुत से मुद्दे थे, एक्यूमुलेटिव मुद्दे जुड़ते चले गए, जुड़ते चले गए। हम लोगों ने कहा कि भाई चल उड़ जा रहे पंछी, अब ये देश हुआ बेगाना।
यानी कि हरीश रावत ने सभी मंत्रिमंडल में पद अपने ही पास रखे हैं, जो आप कहना चाह रहे हैं। और वो सिर्फ और सिर्फ बात हो रही थी कि पहाड़ का चेहरा, उस पहाड़ के चेहरे में आपका भी नाम आ रहा था और लोगों का भी नाम आ रहा था, तो कहाँ कहाँ ये आपको लगा कि ये पहाड़ के संग अन्याय हो गया?
असल में पहाड़ के साथ अन्याय होने का कारण ये था विशेषकर कि रावत जी को आपने देखा होगा कि मंत्रिमंडल में लिया गया। हमने सोनिया जी से कहा कि हिमाचल में चार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं और वहाँ दो मंत्री आपने एक दफ़े बनाए। उत्तराखंड में पाँच मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं, तो कम से कम दो मंत्री तो यहाँ बनाइए, और आपदा का क्षेत्र है, बनाएंगे तो काम होगा। पर एक ही आदमी को सब चीज़ नवाजते गए, सब कुछ देते चले गए, और फिर हर जगह आप एक आदमी को अवसर देंगे तो निश्चित रूप में रोष पैदा होगा, दुख पैदा होगा और विछोह होगा।
कहीं ना कहीं जो 25 साल की सेवा थी, ये टीस आपको लगी कि जब समय आया तो आपको आपका हक।
जी हाँ, निश्चित रूप में हम लोगों को सम्मान नहीं मिला। हम लोगों ने पार्टी में समर्पित होकर के काम किया और मैं एकमात्र कांग्रेस में ऐसा नेता था जो उत्तराखंड से निकल करके अन्य प्रदेशों में जाता था और कांग्रेस के लिए प्रचार करता था।
अब आप बीजेपी में आ गए, आप कैसे इस फिलॉसफी के संग अपने आप को आगे बढ़ाएंगे? आपका खून कांग्रेस का, आप सदा कांग्रेस के संग रहे, ये आपको नहीं लगता कि दोनों की ही फिलॉसफी अलग-अलग है?
नहीं, फिलॉसफी अब देखिए ऐसा है कि विकास की बात हो रही है, विकास का मुद्दा लगभग अब सामान एक जैसा हो चुका है। और दूसरी बात यह है, जो चिंता मुझे सता रही है विशेषकर वो ये है कि हमारी सीमाएं सिकुड़ती जा रही हैं। इस समय हम आपसे बात कर रहे हैं, अभी भी चीन एक एक इंच करके भारत की भूमि पर जो है आगे बढ़ता जा रहा है, भारत सिमटता जा रहा है, सिकुड़ता जा रहा है। ये बड़ी चिंता का विषय है। और हम लोगों ने कहा कि भाई एक सशक्त नेतृत्व होगा तो कम से कम हमारी सीमाएं महफूज रहेंगी, हमारा जो है देश आगे बढ़ेगा। आज अमेरिका चाइना से पैसा ले रहा है, ऋण ले रहा है, कर्ज ले रहा है। तो अगर हमारे देश में सक्षम नेतृत्व आएगा, मोदी जी का नेतृत्व आएगा, तो हमारा देश भी नंबर वन बन जाएगा।
लेकिन ये तो बात राहुल गांधी कह रहे हैं, हमने इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स बनाए, प्राइवेटाइजेशन किया, हम मेट्रो लेके चले आए हैं, हमने बैंक गांव-गांव तक पहुंचा दिए हैं, आरटीआई की बात कर रहे हैं, एजुकेशन के अधिकार की बात कर रहे हैं।
सीमाओं की बात कीजिए ना, जो सिकुड़ती जा रही हैं, जो चीन बढ़ता जा रहा है, इधर जो हमारे जो सीमा पर जो है पाकिस्तानी सैनिक आते हैं, हमारे सोल्जर्स को मार के चले जाते हैं, इस पर चिंता व्यक्त कीजिए। इधर आपका चाइना जो है आपके क्या कहते हैं सिलोन के अंदर जो है अपना डॉक बना रहा है, तो ये चिंता का विषय है।
रक्षा मामलों की संसदीय समिति के अध्यक्ष उस टाइम रहे थे, आपने ऐसी कौन सी रिपोर्ट भेजी जिसके ऊपर संज्ञान नहीं लिया गया, क्योंकि आपकी भी उस टाइम जिम्मेदारी थी?
जी हाँ, जी हाँ जी। नहीं, हमने रिपोर्टें भेजी और हमारी रिपोर्टों पर जो है काम हुआ, कार्रवाई हुई और हमने पूरा जो डिफेंस का जो बजट था उसको पूरा पूरा खर्च कराया। पीस टाइम के अंदर पूरे डिफेंस बजट को खर्च करना अपने आप में बहुत बड़ी एक चुनौती है और ये हुआ है और इसके लिए लोगों ने मुझे बहुत बहुत अप्रिशिएट किया। तो हमने काम किए, वन रैंक वन पेंशन का मुद्दा हमने उठाया, आज वो पूरा हुआ है। तो बहुत से काम हम लोगों ने किए निश्चित रूप में और हमने below the officer rank and officers के लिए बहुत काम किया।
उत्तराखंड रणबांकुरों की जमीन मानी जाती है, लगभग हर घर से एक फौजी है वहां पर। फौजियों को कौन सा ऐसा हक है जो अभी नहीं मिला है? एक भी देश के अंदर शहीदों के लिए संग्रहालय नहीं है।
हाँ, निश्चित रूप में मैं समझता हूँ कि शहीदों के लिए संग्रहालय नहीं है। आप अगर पोर्ट ब्लेयर जाएंगे और वहाँ पर जेल में जाके देखेंगे, सेलुलर जेल में, तो आप देखेंगे किस प्रकार की यातना उनको दी गई थी और किस प्रकार से सेक्रीफाइस करके उन्होंने जो है देश को आज़ाद कराया। और वो हमेशा अंग्रेज़ों से कहा करते थे कि तुम इस देश में नहीं रहोगे, एक दिन हमारा देश आज़ाद होगा। तो उनका जो संकल्प भावना थी उससे हमने अपनी सीमाओं को सुरक्षित करना है। आज क्या कारण है कि आपके पनडुब्बी के अंदर विस्फोट हो रहे हैं, जहाज़ों के अंदर एक्सप्लोजन हो रहे हैं और आपके जहाज़ों को जहां रिपेयरिंग होनी चाहिए वहां उनको समुद्र में उतारा जा रहा है। तो निश्चित रूप में हमारे सैनिक मर रहे हैं। हमारे जोशी जी ने जो है इस्तीफा दे दिया है और अब भी हमारा नेवी चीफ अभी तक जो है आपने जो घोषित नहीं किया है, चुना नहीं है।
स्वतंत्रता सेनानियों की आपने बात की, मैं उनकी बात कर रहा हूं जिन्होंने पाकिस्तान से तीन लड़ाइयां लड़ी हैं, चीन से लड़ाइयां लड़ी हैं। आज़ादी के बाद भी क्यों आज मान नहीं कर पा रहा है आज का युवा कि मैं देश का सोल्जर बनूं? ऐसा क्या हो रहा है? आप अभी भर्ती भी करवा रहे हैं जो मेरे पास जानकारी।
जी हाँ, मेरे पास हम लोग वहाँ पर सेना की भर्ती करा रहे हैं, जिसमें करीब लगभग हम पिछली बार तो पचास हज़ार के लगभग भर्ती करा चुके हैं, जिसमें नेवी, एयरफोर्स और आर्मी की भर्ती हुई है, कोस्टल गार्ड्स की पहाड़ों में भर्ती हुई है। अब फिर से जाकर के नेवी की भर्ती हो रही है। इसमें बड़ा हम लोगों ने बहुत कार्य किया है।
निश्चित रूप में हमें आकर्षित करना होगा। आज हमारी जो आर्मी है वो मॉडर्नाइज हो चुकी है, कंप्यूटरीकरण, हाँ, निश्चित रूप में खाली पड़े, मॉडर्नाइज हो चुकी है और निश्चित रूप में अगर उसमें अच्छा वेतन मिलता है और आकर्षित हम करते हैं तो हम अपनी सेना को और सशक्त बना सकते हैं।
पद खाली पड़े, हजारों पद खाली। ये कमी कहाँ? क्योंकि आपने इंटरनेशनल बॉर्डर सिक्योरिटी की बात की है, क्या फ्रस्ट्रेशन है जिसकी वजह से अपना ही सिपाही अपने अफसर को गोली चला देता है या अपनी बटालियन में लोगों को मार देता है? आप क्योंकि
साइकोलॉजिकल प्रेशर्स होते हैं और मैं समझता हूँ साइकोलॉजिकल प्रेशर्स के लिए ध्यान का, योग का सहारा निश्चित रूप में हमें लेना चाहिए। कनेक्टिविटी होनी चाहिए, सैटेलाइट या मोबाइल फ़ोन्स होने चाहिए ताकि अपने परिवारजनों से लोग बातचीत कर सकें।
प्रोक्योरमेंट क्यों नहीं हो पाया? आप लोग दस साल रहे हैं।
प्रोक्योरमेंट की प्रॉब्लम्स डेफिनेटली रही हैं क्योंकि कुछ कंपनीज ब्लैकलिस्ट हो गई, उनका सामान आ रहा था, ब्लैकलिस्ट होने के बाद सामान नहीं लिया गया, तो कुछ प्रॉब्लम्स निश्चित रूप में हैं जो रिजॉल्व होनी चाहिए और निश्चित रूप में प्रोक्योरमेंट होना चाहिए।
सेना के चीफ आज गाजियाबाद से लड़ रहे हैं, वीके सिंह। जनरल वीके सिंह ने कोई बात की है भारतीय जनता पार्टी से कि घोषणा पत्र में ऐसी बातें हमें लानी चाहिए?
ये मुझे मालूम नहीं है, पर निश्चित रूप में वीके सिंह जी ने मुझसे आग्रह किया है कि मैं उनके क्षेत्र में आऊँ और चुनाव प्रचार करूँ। मैं निश्चित रूप में जा कर के उनको सहायता प्रदान करूँगा, उनके लिए वोट मांगूँगा।
राजनाथ सिंह को आप कोई सलाह देने जा रहे हैं, क्योंकि जवान और किसान की आप बात करते हैं, तो आप कोई सलाह देने जा रहे हैं कि हमें सुरक्षा करनी है तो हमें पहले घोषणा पत्र में ये चीजें लानी होंगी?
निश्चित रूप में हम अपने सुझाव उनको देंगे और उनसे कहेंगे कि सेना की बढ़ बढ़ोतरी के लिए और हमारे सैनिक अकोमोडेशन को हमें बढ़ाना होगा, सैनिक को और उसमें मॉडर्नाइजेशन करना होगा, आधुनिकरण करना होगा और सोफिस्टिकेटेड वेपनरी लानी होगी। ये चीज़ों पे हम सुझाव देंगे और मिग्स को ऑब्सलीट करना होगा क्योंकि मिग्स में हमारे बहुत से पायलट्स जो है मारे जा रहे हैं।
ये जब आप स्थिति देखते हैं, क्योंकि यही आपको याद दिलाता हूं, सेना ही थी जिसने जब त्रासदी हुई तो सबसे ज्यादा काम किया और लोगों को बचा के लाई। वो सेना जब काम करना चाहती है तो कहां से दिक्कत आती है जो उसको शासन काम नहीं करने देता है या सरकार काम नहीं करने देती?
मैं सेना को सलाम करना चाहता हूं जिन्होंने उत्तराखंड की त्रासदी में हमारे जो उत्तराखंड के अंदर लोग फंस गए थे, यात्री फंस गए थे, उनको निकाला और एक ही एजेंसी काम कर रही थी हमारी सेना, एयरफोर्स, और ये सब ने कोऑर्डिनेशन किया, नेवी वहाँ पहुँची हुई थी और बड़ा ही उन्होंने अद्वितीय कार्य किया जिसको हम लोग सलाम करते हैं। उत्तराखंड सेना का ऋणी रहेगा और उत्तराखंड से तो बहुत सैनिक हैं, तो वहाँ आपको पता है हर घर में एक सैनिक होता है, तो निश्चित रूप में। और मेरा एक स्वप्न और था कि निश्चित रूप में ऋषिकेश से कर्णप्रयाग तक रेलवे लाइन बने, उस पर काम नहीं हुआ, ये भी एक हमारे नाराज़गी का कारण था।
नाराजगी का विषय।
गैरसैंण के अंदर विधानसभा भवन बनना चाहिए था, वो नहीं बन पाया। तो बहुत से काम जो होने चाहिए थे वो अटक गए, नहीं हो पाए, जिससे कि हमारी नाराज़गी बढ़ी, डिफरेंसेस बढ़े और फिर हमने निर्णय किया कि चलो अब चलना चाहिए।
केदारनाथ की आपदा के बाद अब पहली बार चार धाम यात्रा होने जा रही है। इस चार धाम यात्रा को लेकर उत्तराखंड कितना तैयार है, क्योंकि आप उन सभी आश्रमों को जानते हैं जो इसमें सहभागिता करते हैं, तो क्या स्थिति दिखती है? और ढाई सौ ही लोग रुकने की बात कही जा रही, रात में रुक सकते।
जी हाँ, वो वो इसलिए उसको ढाई सौ लोगों का एक टोली बनाई गई क्योंकि इवैक्यूएशन की प्रॉब्लम है। और ये भी देखना चाहिए कि वहाँ रोड की कनेक्टिविटी हो, वहाँ पर रोपवे की कनेक्टिविटी हो, ये सारी कनेक्टिविटी वहाँ होनी चाहिए ताकि किसी भी दुर्घटना के समय जो है लोगों को निकाला जा सकते। और दूसरी बात यह है कि सैटेलाइट के ज़रिए जो चोराबाड़ी ग्लेशियर है जिसके पिघलने से ये पूरा डैम फटा और पूरा ये ये पूरी त्रासदी हुई, उस पर भी मॉनिटरिंग होनी चाहिए। बहुत, ये बहुत नितांत आवश्यक है। इसके साथ साथ आपके अगस्त महीने में नंदा देवी राजजात यात्रा हो रही है, जो बहुत अपने आप में हमारी प्रसिद्ध यात्रा है। पिछली बार तो उसको हमने टाला था, पर अब वो यात्रा होने जा रही है, तो उसको संपन्न करना भी सरकार का दायित्व है कि उसमें सारे पड़ावों को जो है खड़ा करना और लोगों के सहायता प्रदान करना, ये अपने आप में एक बहुत ही चुनौतीपूर्ण कार्य है।
तो आपको क्या रिपोर्ट मिल रही है, उत्तराखंड कितना तैयार है इस टाइम? क्योंकि चार धाम की यात्रा बहुत ज़्यादा अंदर तक जुड़ी हुई है हर आदमी के हृदय से, और लोग कहते हैं मोक्ष प्राप्त हो जाता है अगर चार धाम कर लो। कितना मोक्ष मिलेगा इस बार अगर उत्तराखंड तैयार है? सामने राजनीतिक चुनाव है और राजनीति में जीत ही सबसे बड़ा मोक्ष है।
नहीं, इसकी तैयारी काफ़ी हद तक हो चुकी है और हम ये चाहते हैं कि इसमें तैयारियां पुख्ता हों और कोई भी कैजुअल्टी, कोई भी आपदा के समय लोगों का इवैक्यूएशन हो सके, क्योंकि पहले आपके गौरीकुंड से लेकर केदारनाथ की यात्रा चौदह किलोमीटर की थी, अब ये यात्रा और लंबी हो गई है, इसमें और पड़ाव आ गए हैं, तो सब जगह फैसिलिटीज़ प्रदान करना, टॉयलेट्स की फैसिलिटीज़, मेडिकल फैसिलिटीज़ अपने आप में चैलेंजिंग जॉब है। तो ये सरकार को सुनिश्चित करना होगा कि यात्रा सुरक्षित हो, यात्री जो हमारे उत्तराखंड में आते हैं वो सद्भावना, अच्छे वातावरण में यात्रा को संपन्न करें और पुण्य के भागी बने।
CROSS FIRE में भी वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद लौटेंगे तो जानने की कोशिश करेंगे SATPAL MAHARAJ से कि किस तरीके से गंगा फिर से निर्मल बनेगी, क्योंकि नरेंद्र मोदी भी ये बात कह रहे हैं और अब वो बनारस से लड़ रहे हैं। और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में प्राथमिकताएं क्या होंगी कि उत्तराखंड का निर्माण जिसलिए हुआ था वो उत्तराखंड वैसा ही विकसित हो जो अभी नहीं हुआ है। इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं CROSS FIRE और हमारे संग मौजूद हैं SATPAL MAHARAJ। महाराज जी, गंगा सबकी है। अब नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि गंगा को हम निर्मल कर देंगे, बनारस से वो चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन निर्मल गंगा आप लोग को देनी है उत्तराखंड से। और बिजली के बांध जितने बांधे जा रहे हैं, इससे कितना नुकसान है? अगर ये सच है कि इससे आप इत्तेफाक रखते हैं, इससे विकास होता है, तो कितना विकास होता
असल में सबसे पहले ये देखा गया कि जो एनर्जी है उसको हम फ्यूल और फॉसल एनर्जी अर्थात तेल और जो हमारा कोयला है, इस एनर्जी से हम बिजली उत्पादन करते थे। ये एनर्जी में क्या होता है कि तेल हम दोबारा पैदा नहीं कर सकते, फॉसल फ्यूल जो कोयला है वो दोबारा हम पैदा नहीं कर सकते, करोड़ों वर्ष दबने के कारण ये पैदा होता है। तो ये देखा गया कि क्यों नहीं हम हाइड्रो को टैप करें और जल विद्युत का उत्पादन की जो क्षमता है उत्तराखंड के अंदर उसका दोहन करने की एक प्रक्रिया शुरू हुई। तो पहले बड़े-बड़े डैम्स बनते थे जिसमें कि टेहरी डैम बना। फिर लोगों को ये आया कि साहब यहाँ सेस्मिक जोन है, बड़ा भूकंप आता है, प्लेटें हिलती रहती हैं, आप बड़ा डैम बनाएंगे कहीं ऐसा ना हो जाए कि डैम फट जाए और विप्लव हो जाए। टेहरी बांध के बाद अब run of the river dam बन रहे हैं जो बड़े सुरक्षित हैं और हमें उत्तराखंड के अंदर निश्चित रूप में बिजली का उत्पादन करना होगा। अब देखना होगा कि जब ये चोराबाड़ी ग्लेशियर फटा तो लोगों ने कहा साहब यहाँ बड़े डैम बना दिए हैं, उद्योग लगा दिए हैं जिसके कारण यह हुआ, उसकी कोई स्टडी नहीं हुई। मैं बड़ा विनम्र आग्रह करना चाहता हूँ कि केदारनाथ में तो कोई फैक्ट्री नहीं है, कोई उद्योग लगे ही नहीं है, पर एकाएक ये बोलना कि साहब हमने क्योंकि बहुत सड़कों का निर्माण कर दिया है इससे ये हो गया, ये बात नहीं थी। बल्कि आपने देखा होगा कि जो टेहरी डैम था उससे तो पानी रुका ही, अगर वहाँ का भगीरथ का पानी आ जाता, अलकनंदा तो वैसे ही उफान पर थी, चरम सीमा पर थी, और उसके साथ भगीरथ ही मिल जाती तो मैं समझता हूँ ऋषिकेश हरिद्वार का विनाश हो जाता। तो ये बड़े-बड़े हमारे वैज्ञानिकों ने माना कि टेहरी डैम ने उस उफान को रोका। तो निश्चित रूप में डैम वरदान भी है और श्राप भी है। अगर बहुत ही बीभत्स रूप में हम बनाएंगे तो उससे नुकसान होगा, पर अगर हम एक लिमिटेड रूप में बनाएंगे और ये देखेंगे कि भाई गंगा स्वच्छ रहनी चाहिए, क्योंकि गंगा के अंदर सारे हमारे सीवेज गिरते जा रहे हैं। आज एक गटर की नाली हमने गंगा को बना दिया है। वैसे तो गंगा स्वर्ग की धारा थी, इसको वैतरणी कहा जाता था, और स्वर्ग से इसको भगीरथ लाए, जब उन तपस्या की तो धरती पर लाए, और उसका आशय यही है कि अगर हम भगीरथ की तरह तपस्या करेंगे तो हम गंगा को धरती पर ला सकते हैं, स्वर्ग को धरती पर ला सकते हैं, अपने देश को स्वर्ग बना सकते हैं। ये इसके पीछे भावना है। पर आज गटर की नालियाँ, होटलों का गंदा सब नदी में पड़ रहा है, इसको रोकना होगा।
गंगा पूरे देश को जोड़ती है, गंगा मोक्षदायिनी जीवनदायिनी है। नरेंद्र मोदी जब ये कहते हैं कि हमें गंगा को बिल्कुल साफ रखना है, तो कैसे करेंगे? क्योंकि ये तो राजीव गांधी ने भी कहा था, गंगा एक्शन प्लान लाए, फिर भी पूरा नहीं कर पाए। तो इतनी मुश्किल चुनौती को आप लोग कैसे पूरा करेंगे?
एक कार्य योजना बननी चाहिए। अगर हम गांव के विकास की बात करते हैं, गांव के एक टाउन की विकास की बात करते हैं, तो उसका सीवेज कहाँ जाएगा, उसकी गटर की नाली कहाँ जाएगी, इस पर ध्यान देना होगा। और निश्चित रूप में गंगा तो हमारी धारा है, गंगा तो गंगा का पानी तो अमृत है, और गंगा की सफाई का मतलब है कि देश की सफाई हो, करप्शन दूर हो, ब्लैक मनी दूर हो, इससे हम अपने देश को पवित्र करें।
हरिद्वार से आपका नाता रहा है, क्या आप गंगा के लिए हर की पैड़ी पे खड़े होके संकल्प करवाएँगे नरेंद्र मोदी से भी और आपसे भी कि हम संकल्प लेते हैं देश से भ्रष्टाचार खत्म करेंगे?
निश्चित रूप में, निश्चित रूप में हम ये संकल्प लेंगे कि हम देश से भ्रष्टाचार दूर करेंगे, ब्लैक मनी जो है विदेशों में उसको देश के अंदर लाएँगे, जो होर्डिंग होती है, जो कृत्रिम महँगाई बनाई जाती है, इसको ख़त्म करेंगे।
आप जब थे कांग्रेस में, 10 साल वहाँ पर आप रहे हैं, तो क्या आपकी बिल्कुल नहीं सुनी गई? तब भी तो कांग्रेस में आप थे, आपने फिर कैसे टाइम काटा? अगर भ्रष्टाचार था, महँगाई ज़्यादा थी और आप संसद में कई बार सदन चलवाते थे, तो हकीकत क्या थी? सदन कौन नहीं चलने देता था, बीजेपी या कांग्रेस?
असल में सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी इच्छा शक्ति की कमी थी। सदन न चलने में हमारी, चाहे हमारी भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो, दोनों में इच्छा शक्ति की कमी थी। आपको याद होगा कि जब मैं प्रोटेम स्पीकर था तो कंपनी बिल को मैंने पास करवाया और उस समय टेलीग्राफ में लिखा था कि कौन कहता है संसद नहीं चलती है। Satpal Maharaj साढ़े पाँच घंटे बैठ करके एक घूंट पानी उन्होंने जो है पिया और कंपनी बिल को पास किया।
देश इतनी समस्याओं से घिरा हुआ है, आपको लगता है नरेंद्र मोदी बेड़ा पार लगा देंगे?
निश्चित रूप में उन्होंने जो श्रेष्ठ भारत बनाने का संकल्प लिया है और एक उन्होंने जो एक स्ट्रांग नेतृत्व दिया है, इससे निश्चित रूप में लगता है कि वो देश का बेड़ा पार करेंगे और प्रधानमंत्री बन करके देश का एक दिशा निर्देशन करेंगे और जो हमारी सीमाएँ सुलगती जा रही हैं, सिकुड़ती जा रही हैं, इन सीमाओं की रक्षा करेंगे, भारत की रक्षा करेंगे।
सिकुड़ रही हैं,
और मैं यही कहना चाहूँगा कि हम अतीत को सम्मान दें, वर्तमान को समाधान दें और भविष्य का दिशा निर्देशन करें।
अतीत से जुड़ते हैं आपके बुजुर्ग, आपके पास लाल कृष्ण आडवाणी है, आपके पास जसवंत सिंह है, आपके पास मुरली मनोहर जोशी, कलराज मिश्रा, सब क्यों नाराज हैं? यहाँ तक कि आपके साथ इलाहाबाद से त्रिपाठी जी तक नाराज हैं। ऐसे में आप कैसे समाधान देंगे?
हमारे अध्यक्ष राजनाथ सिंह जी ने कहा कि सबको मना लिया जाएगा, मनाने का प्रयास किया जाएगा, सब चुनाव लड़ रहे हैं, थोड़ी बहुत 19-20 तो होती ही है। और मैं समझता हूँ कि आ, मैंने तो यही कहा है कि भाई मैं पार्टी को सब जगह जा कर के जिताने का प्रयास करूँगा, कॉन्स्टिट्यूंसी में जाऊँगा और अपने आप को भाजपा को जिताने के लिए मैंने समर्पित किया है। अन्य कॉन्स्टिट्यूंसी में जा कर के भाजपा के लिए मैं वोट मांगूँगा और नरेंद्र मोदी को श्रेष्ठ भारत बनाने में उनका सहयोग करूँगा।
उत्तराखंड में आप कब से रणनीतिक रूप से जा रहे हैं प्रचार प्रसार करने, और नरेंद्र मोदी को आप उत्तराखंड कब ले जा रहे हैं?
हाँ, ये तो कार्यक्रम बनेगा, पर हम लोग 26 तारीख को जा रहे हैं, देहरादून जा रहे हैं, उत्तराखंड की धरती में प्रवेश करेंगे, उसे प्रणाम करेंगे और जनता से आग्रह करेंगे कि नरेंद्र मोदी का साथ दें, उन्हें शक्ति दें, उन्हें आशीर्वाद दें और श्रेष्ठ भारत बनाने का उनका जो संकल्प है पूरा करें।
किसानों को गन्ने का मूल्य अभी तक नहीं मिला है, खासकर रुड़की के इलाके में। ये कैसे सुधरेगा? और पोल्यूशन की वहाँ पे बहुत बड़ी दिक्कत है। आप क्योंकि बात को समझते हैं, वहाँ पे जितना सीपेज है उसकी वजह से बीमारियाँ आने लगी, पीने का पानी रुड़की में नहीं मिल रहा है जहाँ से गंगा नहर आती है।
बिल्कुल सही आप कह रहे हैं, गन्ने का समर्थन मूल्य जो है वो तय नहीं हो पाया है और वाटर परकुलेशन इतना ज़्यादा हो गया है कि वाटर लेवल आप देखेंगे कि उसमें गंदगी बहुत ज़्यादा आ गई है। तो इसके लिए वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगने चाहिए और पानी तो मैंने तो पार्लियामेंट में पानी के ऊपर चर्चा की है, पेयजल के ऊपर, ये इतना पॉल्यूटेड हो गया है कि लोगों को अर्थराइटिस, दुनिया भर की बीमारियां हो रही हैं। हम बड़े-बड़े अस्पतालों में पैसा खर्च कर रहे हैं, पर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में हम पैसा नहीं खर्च कर पा रहे हैं। ये देश का दुर्भाग्य है।
उत्तराखंड में रोजगार कैसे मिलेगा? उत्तराखंड को आप लोगों ने अलग किया था विकास के लिए, क्या वजह है कि वहां आज तक पर्यटन पूरी तरीके से विकसित नहीं, वो आय का प्रमुख स्रोत क्यों नहीं बन रहा? इसको लेके कोई प्लान क्या बीजेपी के पास है?
निश्चित रूप में हमारे पास एक प्लान है और हमारा ये भी मानना है कि जो हमारे और धाम हैं, चार धाम के अलावा जो हमारे और सिद्ध पीठे हैं, उनको भी एक नक्शे में लाया जाए, रोपवेज बनाया जाए और टूरिज़्म से जो टूरिज़्म है, ग्रामीण टूरिज़्म हो गया, एडवेंचर टूरिज़्म हो गया, धार्मिक टूरिज़्म जो हो गया, इसको बढ़ावा दिया जाए।
ये दुस्साहसिक पर्यटन की अगर बात की जाए, दुस्साहसिक पर्यटन औली के अंदर या श्रीनगर में आप कैसे लाएंगे? ऋषिकेश में तो है ये कुछ हद तक, आप वाटर राफ्टिंग,
हाँ, रिवर राफ्टिंग से ये है और कायाकिंग से भी है। औली के अंदर जो है स्कीइंग हमारी जो है उसको हम प्रोत्साहित करेंगे। और हमारे वाटर स्पोर्ट्स जो हैं, आपके टेहरी जो डैम बना है, उसकी जो झील बनी है, उस झील में वाटर स्पोर्ट्स की एकेडमी भी स्थापित हुई है। अमृता रावत जी ने काफ़ी काम किया है उस क्षेत्र में। तो निश्चित रूप में जब भाजपा आएगी आगे हमारे देश में, तो हम ऐसी प्लानिंग करेंगे कि कैंप ग्राउंड्स बनाए जाएं। आजकल कैंपिंग को हमारे देश में प्रोत्साहन नहीं मिला है। देशों में लोगों की गाड़ियां होती हैं, कैंपर्स होते हैं, वो कैंपर्स को लेकर के पार्क करते हैं। तो हम चाहेंगे कि उत्तराखंड में ऐसी योजना, कार्य योजना बनाई जाए, देश में ऐसी कार्य योजना बनाई जाए कि कैंपिंग, कैंपिंग फैसिलिटीज़ को हम डेवलप करें।
स्पोर्ट्स में उत्तराखंड कैसे आगे बढ़ेगा? फौज से जब लोग वहां से निकलते हैं, इसका मतलब वहां के लोग प्रतिभाशाली हैं। क्या वजह है कि उत्तराखंड के लोग खेल में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं?
नहीं, इसके लिए तो मैं समझता हूँ कि स्टूडेंट्स क्लब जो हैं, स्पोर्ट्स क्लब जो हैं, जगह जगह स्थापित हों और उनको प्रोत्साहन मिले। हमारे लड़के बड़े मेधावी होते हैं और बड़े, मैं समझता हूँ प्रतिभाशाली होते हैं। उनके प्रतिभा को आगे हमें विकसित करना है। इसके लिए स्पेशल जो है ट्रेनिंग फैसिलिटीज़, और जैसे आपने देखा होगा कि रशिया में, चाइना में एक छोटे से बच्चे को लेकर के वो उसको मोल्ड करते हैं और उसको एक बहुत बड़ा एथलीट बना देते हैं। इसलिए हमें प्रतिभाओं को टटोलना होगा और उसके लिए कार्य योजना बनानी होगी।
आपने प्रतिभा की बात कही, राहुल गांधी में पहले आपको बहुत प्रतिभा दिखती थी, आपने कहा ये पारस हैं। हरीश रावत कहते हैं अब उन्हें क्या वो पारस नरेंद्र मोदी में नजर आ रहा है?
नहीं, मैं तो अभी भी कहूँगा कि राहुल गांधी पारस पत्थर हैं। अब उनको हरीश रावत जी ने छू लिया है, वो सोना बन गए हैं, हम छू नहीं पाए, हम जहाँ के तहाँ रह गए हैं, ये मैं कहना चाहूँगा। पर नरेंद्र मोदी में एक सशक्त नेतृत्व की क्षमता है और वो चाहते हैं कि भारत को श्रेष्ठ भारत बनाया जाए और हमारी ये प्रतिबद्धता है कि उनका हम साथ दें ऐसे जंक्चर पर जब भारत नेतृत्वविहीन हो गया है।
ये बात आपको नहीं लग रहा है कि कहीं ये स्वार्थपरक हो जाती है? आप आध्यात्म को जानते हैं, ये बात कही जा रही है कि अगर आप मुख्यमंत्री बने होते तो आप कांग्रेस में ही रहते, आप मुख्यमंत्री नहीं बने इसलिए आप बीजेपी।
नहीं, अगर काम मिलता किसी को, अपॉर्चुनिटी काम करने का मिलता तो निश्चित रूप में उस पर रहता, पर जब काम करने का मौका नहीं मिला, आपको सम्मान नहीं मिला, आपकी जो बातें हैं वो नहीं सुनी गई, तो निश्चित रूप में आदमी तो नाता तोड़ेगा ही।
मंत्री प्रसाद नथानी आपके साथ आ जाते हैं, ये कहा जा रहा है तेईस विधायक आपके संग संपर्क में हैं और ये भी कहा जा रहा है कि हरीश रावत को नींद नहीं आ रही है ना कांग्रेस को।
ऐसा है कि हम सरकार <laughs> तोड़ना नहीं चाहते हैं, रावत जी आराम से विश्राम करें और निश्चित रूप में हम सरकार को नहीं तोड़ेंगे। वो विधायक मेरे विधायक नहीं है, वो कांग्रेस के विधायक हैं। उनका द्वैत होता है कि वो कांग्रेस के विप को माने। वो आपको पता अमृता रावत जी भी कांग्रेस में हैं, ये अपना अपना निर्णय है। जैसे आपने देखा होगा सिंधिया परिवार में एक कांग्रेस में है, एक भाजपा में है, तो उनका अपना निर्णय है और मैं समझता हूँ कि मैं उनके निर्णय का सम्मान करता हूँ और वो विधायक कांग्रेस के विधायक हैं, सरकार को कोई खतरा नहीं है, ये मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ।
आप विश्राम करने की बात कर रहे हैं, आप उन्हें ये नहीं कह रहे हैं काम करो, इसका मतलब क्या है? कितने दिन का विश्राम आप दे रहे हैं?
नहीं, वो रात्रि को विश्राम करेंगे, दिन में काम करेंगे। वैसे हमने उनसे कहा था कि आप 18 घंटे काम कर रहे हैं, तो उनको कहा गया कि भाई आप 20 घंटे काम कीजिए, पर काम के बाद तो विश्राम करेंगे।
कितना समय आप दे रहे हैं इस सरकार को? अगर ये सरकार अपने आप काम करती है, उत्तराखंड का विकास ही आपका मेन ध्येय है, कितना समय आप दे रहे हैं?
मिश्रा जी, मैं ज्योतिषी नहीं हूँ जो किसी की आयु बताऊँ, ये तो समय बताएगा, पर मेरा अपना मानना यह है कि फ़िलहाल उनकी सरकार महफूज है और ये तो आने वाला समय बताएगा कि जब पांचों सीट हम वहाँ से जीत करके आएंगे तब मैंडेट जो है उसमें परिवर्तन आएगा।
Satpal Maharaj का कहना है कि कोई भी अपना घर नहीं छोड़ना चाहता, लेकिन अगर घर में दम घुटने लगे और घर वाले घर वालों को ही सम्मान ना दें तो जीना मुश्किल हो जाता है। कांग्रेस में उनकी स्थिति कुछ ऐसी ही हो गई थी। उन्हें भारतीय जनता पार्टी में अपना भविष्य दिख रहा है, उत्तराखंड का विकास वो देखना चाहते हैं और उन्हें लगता है कि नरेंद्र मोदी पूरे देश का विकास कर देंगे। अब ये जनता को तय करना है कि इस लोकसभा चुनाव में जनता किसके साथ जाती है, लेकिन इतना तो तय है कि इस राजनीतिक जोड़ तोड़ में कुछ हो या ना हो, लेकिन भारत का फ़ायदा ज़रूर हो जाएगा। चाहे जो भी आए उसे अब जनता की अदालत में अपना हिसाब तो देना ही होगा। आज क्रॉस फायर में इतना ही। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाज़त। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें साधना न्यूज़ के साथ। नमस्कार।